बिल्कुल, welcome friends, how are you everyone, I hope आप बिल्कुल अच्छे होंगे। आज हमारे, आज हम डिस्कस करने वाले हैं lipids के बारे में, वसा के बारे में। वसा क्या चीज़ होती है। आज एक लॉजिक सी बात बताऊं कि बहुत सारे संत महात्मा होते हैं, वो क्या है संन्यास लेके मतलब तपने लगते हैं, अपने चारों ओर मतलब आग, आग जो कंडे होते हैं, गोबर के कंडे होते हैं, उनको आग लगा के तपते हैं। तो वो बहुत सात आठ दिनों तक भूखे किस प्रकार रहते हैं, तो वो क्या करते हैं कि आलू जो होता है, आलू के अंदर सबसे ज़्यादा वसा होती है, ऊर्जा मिलती है उससे, और काफ़ी समय तक वो संचित रहती है, तो आलू को खा के वो तपते हैं। तो ऐसे आज लॉजिक सी बात बताएंगे, बिल्कुल वसा का विस्तृत वर्णन करेंगे कि वसा क्या होती है। तो वसा के बारे में अपन आज शुरुआत करते हैं कि वसा क्या है। lipids ये कार्बन हाइड्रोजन की ही बनी होती है। जैसे कि कार्बोहाइड्रेट हमारा टॉपिक था, जो कार्बोहाइड्रेट फूड का टॉपिक था, वो भी कार्बन हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से मिलकर बना हुआ था। कार्बन हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से मिलकर बना हुआ था। और ये भी जो lipids है वो भी कार्बन हाइड्रोजन की बनी होती है, लेकिन इसमें हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात दो अनुपात एक नहीं होता है। वहां तो एच टू ओ ले रहे थे अपन, तो इसलिए अपना क्या अनुपात लिखा रहा था, दो अनुपात एक अनुपात। लेकिन इसका अनुपात दो अनुपात एक नहीं होता है, दो रेशियो एक नहीं होता है। वसा, वसा के अंदर क्या होता है, वसीय अम्ल होते हैं, यानी फैटी एसिड और ग्लिसरॉल मिलकर किसका निर्माण करते हैं, वसा का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं, वसा का निर्माण करते हैं। और ग्लिसरॉल के रूप में एल्कोहल उपस्थित, एल्कोहल उपस्थित होती है। और आपको बता दें, ये ग्लिसरॉल की छोटी-छोटी बातें जो एक एक नंबर की पूछी जाती हैं, आपको पहले भी बता दी गई है, लेकिन यहाँ वापस रिपीट करा रहे हैं कि ग्लिसरॉल का उपयोग कृत्रिम आंसू के निर्माण में किया जाता है। ग्रेस, ग्लिसरॉल जो है उसका उपयोग कृत्रिम आंसू के निर्माण में किया जाता है। साबुन का सह उत्पाद, साबुन का सह उत्पाद क्या है आपसे पूछ ले तो आपका आंसर क्या जाएगा, ग्लिसरॉल। साबुन को पारदर्शी बनाने में किसका उपयोग किया जाता है, साबुन को पारदर्शी बनाने में ग्लिसरॉल का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है, तो ये एक एक नंबर की बात हो गई, आपके क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद अपन वसा के बारे में बात करेंगे। वसा कितने प्रकार की होती है, type of fatty, fatty acid, यानी type of fatty acid, lipids, lipids के टाइप पढ़ेंगे अब। तो जो वसा है, वसा है वो दो प्रकार की होती है, संतृप्त और असंतृप्त। यानी संतृप्त को अपन इंग्लिश में बोलते हैं सैचुरेटेड और इंग-, ए, असंतृप्त को बोलते हैं अनसैचुरेटेड। तो इसके बाद बात करेंगे, यहाँ एस वर्ड आ रहा है, ट्रिक तो हम लाते ही रहते हैं, कहीं नहीं जाइए, यहीं याद होगा, ट्रिक लाएंगे, बिल्कुल लाएंगे। तो देखो एस का मतलब सिंगल बॉन्ड, तो संतृप्त का मतलब यह है, सैचुरेटेड का मतलब है कि इसमें सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होगा, प्रेजेंट होगा किसमें, संतृप्त वसा में। संतृप्त फैटी एसिड है, सैचुरेटेड फैटी एसिड है, उसके अंदर सिंगल बॉन्ड उपस्थित होगा कार्बन कार्बन के मध्य। इसके कारण ये कैसे होते हैं, ठोस होते हैं, कमरे के ताप पर ठोस होते हैं। इसके एग्जाम्पल है घी, नारियल का तेल। और अब इसके बाद इनकी थोड़ी थोड़ी आगे विस्तृत वर्णन कर ले, एक एक नंबर के जो क्वेश्चन बनते हैं कहाँ से बनेंगे। तो वसा में देखो संतृप्त वसीय अम्ल यानी सैचुरेटेड फैटी एसिड स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। इनको अगर आप खाएँगे तो आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाएगा, आप बीमार पड़ सकते हैं। और इसके अंदर ये पामेटिक अम्ल, स्टेरिक अम्ल, ये इसके अंदर भाग लेते हैं और ये साबुन साबुन में पार्टिसिपेट करते हैं। पामेटिक अम्ल और स्टेरिक अम्ल साबुन बनाने के काम में आते हैं। ये संतृप्त बसी अम्ल हैं। ये कौन से अम्ल है? संतृप्त बसी अम्ल है। और कमरे के ताप पर ये पहले ही बता चुके हैं कि कमरे के ताप पर ठोस होते हैं, क्योंकि सिंगल बॉन्ड पाया जाता है कार्बन कार्बन के बीच। और इसके एग्जाम्पल पहले भी बता चुके हैं, जंतु बसा, घी, नारियल और पाम पाम का तेल। तो आपको बता दूँ, अगर आप घी को ज़्यादा पी सकते हैं क्या? बिल्कुल बीमार पड़ेंगे। और नारियल नारियल का जो तेल होता है, आपके दिमाग में जैसे मैं कहूँ तेल लिया तो तेल आपके दिमाग में केवल सरसों का तेल हो, क्योंकि आप उसको ज़्यादातर यूज़ करते हैं। इसी प्रकार अपन ज़िंदगी में केवल किताबों का यूज़, पढ़ने का यूज़, अच्छी शिक्षा का यूज़ करेंगे तो हम आगे निश्चिंत बढ़ेंगे, बिल्कुल। तो आप अच्छी शिक्षा लेते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं बिल्कुल आपके साथ हमेशा तत्पर लगा रहूँगा। अब इसके बाद बात करते हैं असंतृप्त बसी अम्ल की। असंतृप्त बसी अम्ल क्या होते हैं कि इनके मध्य कार्बन कार्बन जो है उनके मध्य डबल बॉन्ड उपस्थित होगा और ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित होगा। जो कार्बन कार्बन है उनके बंध क्या होगा, जो बंधों के आधार पर इनका फैटी एसिड का क्या किया गया है, क्लासिफिकेशन किया गया है। और कमरे के ताप पर ये कैसे होते हैं, तरल होते हैं। और स्वास्थ्य के लिए ये लाभदायक होते हैं क्योंकि सिस टाइप इनकी जो आकृति होती है उसके अनुसार इनको टाइप दिया गया है सिस और ट्रांस होता है, एक ट्रांस होता है एक सिस, तो इसकी आकृति सिस के टाइप की होती है, इसलिए इसे सिस टाइप बोल रहे हैं। और स्वास्थ्य के लिए क्या होते हैं, बेनिफिट होते हैं, लाभदायक होते हैं, बेनिफिट। इसके उदाहरण है ओलिक अम्ल, लिनोलिक अम्ल, ओलिक अम्ल और लिनोलिक अम्ल। इसके बाद इसके एग्जाम्पल, ये तो क्या हो गए, अम्ल के उदाहरण हो गए। और इसके एग्जाम्पल क्या है, मछली के तेल। जैसे मछली का तेल स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। और बहुत सं, असंतृप्त बसी अम्ल, यानी अपन काफी मात्रा में असंतृप्त बसी अम्ल यूज करेंगे तो मस्तिष्क के विकास के लिए काफी लाभदायक होता है, बेनिफिट होता है मस्तिष्क यानी आपके ब्रेन के विकास के लिए। और सभी वनस्पति तेल इसके अंदर आते हैं। कौन सी वसा के अंदर, असंतृप्त अनसेचुरेटेड वसा के अंदर, फैटी एसिड के अंदर कौन कौन से ये सारे सभी वनस्पतिक तेल हैं, नेचुरल तेल हैं, ऑयल हैं, वो सब आते हैं। और केवल नारियल और पाम को छोड़कर ये तेल नहीं आते इसके अंदर। और वसा में कार्बोहाइड्रेट से अधिक ऊर्जा होती है, इसलिए जो लोग होते हैं ना भूखे रहते हैं ज़्यादा समय तक, वो वो वसा का उपयोग करते हैं। जैसे मोटे आदमी होते हैं तो उनके ऊपर वसा ज़्यादा पाई जाती है, तो ज़्यादा समय तक वो भूखे रह सकते हैं, मोटे जो व्यक्ति होते हैं ना। तो ये लॉजिक सी बात है, आप समझ सकते हैं। ये बात मैंने बता दी थी संत महात्माओं वाली कि कितने समय तक वो जीवित रहते हैं, तो उसका कारण क्या है, क्योंकि वो वसा में सबसे ज़्यादा ऊर्जा होती है। तो आलू जो सिजे के आलू को ओला कर खा के वो क्या है कि वो उस पर बैठ जाते हैं, भूख क्या बोलते हैं, भूख भूखे बैठ जाते हैं, तपन करते हैं, अपनी जो लीलाएं होती हैं उनका नमन करते हैं, अमल करते हैं। भूख हड़ताल और उपवास के समय, जैसे कोई व्यक्ति व्रत रखते हैं और भूख हड़ताल करते हैं, जैसे यूनिवर्सिटी के अंदर, मैं तो वही उदाहरण लूँगा क्योंकि मैंने वहाँ देखा है, भूख हड़ताल करते हैं तो वहाँ क्या है कि वो एक बसा बसा की बसा मतलब एकत्रित होती, संचित रहती है काफ़ी लंबे टाइम तक, तो इसलिए वो ऊर्जा का स्रोत है। भूख हड़ताल और उपवास के समय बसा ऊर्जा का स्रोत है और इसलिए वो भूख हड़ताल के समय बसा का उपयोग कर, उपयोग करके ही जाते हैं, जिससे वो लंबे समय तक भूखे रह सकते हैं। जैसे कई सारे प्रोटेस्ट होते हैं तो उनमें भूख हड़ताल होती है, तो यही कारण है। ठीक है, thank you so much watching for this video. Lecture अगर अच्छा लगा हो तो like comment share and subscribe करना ना भूलें। एक प्रत्येक व्यक्ति तक, एक प्रत्येक व्यक्ति तक इस मुहिम को पहुंचाएं कि Rohit Meena ने आपके लिए फ्री यूट्यूब पर सारी क्लास अवेलेबल करवा रहा है, तो एक उस व्यक्ति तक पहुंचाने की कोशिश करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।